Bigg Boss 18 के सबसे बड़े गुंडा, जी हाँ हम गुंडा कहेंगे, गुंडागर्दी दिखाने वाले फ्लिपर, डरपोक इंसान और साथ ही साथ यहाँ पर पूरी तरह से एक हैवी शरीर को लेकर Bigg Boss 18 में अपना हुक्म पूरी तरह से चलाने वाले, चलाने की कोशिश करने वाले रजत दलाल, जिनके साथ हो गई है दोस्तों सबसे बड़ी गलती। एक ऐसी गलती हुई है जिसकी वजह से रजत दलाल जो हैं अब शो से इविक्ट हो सकते हैं। रजत दलाल के फैंस के लिए बुरी खबर निकलकर सामने आ रही है दोस्तों, क्योंकि रजत दलाल ने मार दिया है अविनाश और विवियन डीसेना को, जिसका खामियाजा अब रजत दलाल को भुगतना पड़ेगा और रजत दलाल होंगे शो से आउट। आइए आप सभी दर्शकों को यही बात बताते हैं दोस्तों पूरे विस्तार से, लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। रजत दलाल Bigg Boss 18 में जाने से पहले सबसे बड़े गुंडे के रूप में सोशल मीडिया में जाने जाते थे और इन, ये इनको कई बार जो है जेल भी जाना पड़ा और जेल की चक्की भी पीसना पड़ा। और Bigg Boss 18 में जाने के बाद भी वो अपने बाहर के वही अंदाज को लेकर गए और वही अंदाज से लोगों को डराने की कोशिश करते हुए नजर आए और कहते हुए नजर आए कि वो यहाँ पर एक्टिंग नहीं कर रहे हैं, सच में सच में किसी कंटेस्टेंट का वो सर फोड़कर वो घर के बाहर चले जाएंगे। सबसे पहले तो आपको हम बताना चाहते हैं, ये भी बड़े इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हैं और इसी वजह से Bigg Boss 18 के घर के अंदर ये आए हैं। ये भी एक्टिंग ही कर रहे हैं और साथ ही साथ इनको भी डर लगता है चीज़ों से और इनको भी इस बात का डर है कि कहीं वो आउट ना हो जाए। जैसे ही नॉमिनेशंस में आए, नॉमिनेशन में आने के बाद उनको विवियन डीसेना को जवाब देना था, क्योंकि उनको अपना, अपना हीरोपंती भी तो दिखाना था, गुंडागर्दी भी तो दिखाना था, और इसीलिए वो गुंडागर्दी करते हुए नजर आए और विवियन डीसेना को अनाप शनाप जो है वो बोलते हुए नजर आए, अविनाश को बोलते हुए नजर आए। अब जैसे ही अविनाश ने जवाब देना शुरू किया यहाँ रजत को, तो रजत जो है उन चीज़ों को जो है वो सुन नहीं पाते हैं, ले नहीं पाते हैं और रजत अविनाश के भी हाथ धोकर पीछे पड़ जाते हैं और अविनाश को मार देते हैं। दोस्तों ये पहली बार नहीं है Bigg Boss 18 में जब रजत दलाल ने फिजिकल वायलेंस किया, इससे पहले भी रजत दलाल ने दो से तीन, तीन चार बार जो है इस तरीके की हरकत जो है वो कर चुके हैं और उस वक्त हालांकि Bigg Boss के मेकर्स ने भी कुछ नहीं किया और ना ही कंटेस्टेंट भी सीरियस लेते हुए नजर आए, सीरियस नहीं लेते हुए नजर आए। कंटेस्टेंट हमेशा से रजत दलाल को जो है वो यही समझ रहे थे कि एक छोटे बच्चे की तरह इनका दिल है, यही समझते थे। लेकिन यहाँ पर रजत दलाल ने जब हदें क्रॉस की, तब बिग बॉस के मेकर्स ने, मेकर्स से जो चार लोगों का जो ग्रुप है, जिसमें ईशा है, अविनाश है, एलिस है, विवियन है, इन सभी लोगों ने अपना अपना कैमरा निकाला और बिग, अपना अपना माइक निकाला और बिग बॉस के मेकर से कहा कि आप जब तक रजत को पनिश नहीं कर देते तब तक हम लोग माइक नहीं पहनेंगे। इसके बाद सारे के सारे लोगों के बोलने के बाद बिग बॉस के मेकर्स सारे क्लिप्स को अच्छी तरह से चेक करते हैं और फुटेज चेक करने के बाद रजत दलाल को दोषी पाते हैं। कन्फेशन रूम में रजत दलाल को बुलाया जाता है। अब क्या समझाया जाएगा, क्या रजत दलाल हो जाएंगे शो से बाहर? ये सबसे बड़ा सवाल है, सबसे बड़ा सवाल है। ये देखना काफी ज्यादा दिलचस्प रहेगा दोस्तों।